नमस्कार दोस्तों मेरा नामा विलाज पाटिल और मां स्वागत करता हूँ मेरे चाये गेम आफ कैंडल्स में तो आज मैं आपको एक ऐसी सच्छा ही बताऊंगा ऐसी रियालिटी बताऊंगा जो मैंने खुद एक्स्प्रियेंस किये तो आप्शन्स ट्रेडिंग की रियालिटी आप्शन्स ट्रेडिंग जो करते हो आप उसकी रियालिटी बताऊंगा जिसने मेरे तीन साल वेस्ट कर दिये हाँ तीन साल वेस्ट कर दिये और मैं इस माध्यम से ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि मुझे लगता है कि जो भ वीडियो को आखिर तक जरूर देखना जो भी points बताऊंगा खुद feel किये मैंने खुद experience किया है उसके उपर ही मैं यह जो वीडियो बना रहा हूँ और बता रहा हूँ आपको कि जो है वो reality बताऊंगा तो आखिर तक वीडियो को जरूर देखना तो सच्चा यह है कि मैंने कैसी शुरूरात की थी ट्रेडिंग की और मैं कैसे आया था तो कोवीड का टाइम था सब अपने अपने घरों में बैटे हुए थे जॉब्स वगेरा सब सब बिजनेसे सब बन पड़े हुए थे तो हम भी ऐसी घर पे बैटे हुए थे मैं भी बैठ मार्केट के बार में बताया तो तब मुझे पता चला कि मार्केट होता क्या है मैं धीरे-धीरे समझना चालो किया तो मैंने कुछ 100 या 500 रुपए कुछ डाले थे अभी याद नहीं है मुझे शायद 100-200 रुपए डाले थे तो उसमें से मुझे जो प्रॉफिट हुआ था ज इतना सेफ है समझा और कहां से सीखा यह सब मैंने तो मैंने जो जो भी ऑनलाइन अवेलेबल था या फिर यूटूब पे कुछ वीडियो अवेलेबल थे उस टाइम पे बेसिक्स के बारे में तो वो सब सीखे मार्केट होता क्या है कैसे क्या होता है औप्शन स्टेडिंग क के बारे में पता लगा तो ऑप्शन स्टेडिंग जब मुझे पता चला तब मुझे पता चला कि इसमें तो इतना पावर है इतना पावर है कि जो स्टॉक्स आपको दस-दस दिन रुका सकते 500,000 रुपे के लिए जो भी आपका मॉंड ओंगा उस पे तो वो तो यहां पे 5- तो आसान इसे बन जाता है तो मुझे स्टार्टिंग में अच्छा प्रॉफिट हुआ पर बाद में रियालिटी समझ में आए कि इतना आसान नहीं है तो मुझे एक कोर्स के बारे में पता चला जिनका मैं अभी नाम ने लूँगा बट वो कोर्स मैंने जॉइन किया उस समय पर जो की 23,000 रुपे उसकी फी थी अभी तो फो ज़्यादा होगी ये फी उसकी थोड़ी बढ़ गए ये शायद बड़ मैंने तब वो 23,000 का कोर्स लगाया कोर्स लगाने के बाद जब मैंने उनके strategies अपलाई किये ऐसा नहीं बोलूँगा कि मुझे फाइदा नहीं हुआ म बट reality कुछ अलगी थी कि उनके जो strategies थे वो बिलकुल भी काम में नहीं आए मुझे और मेरा loss बढ़ता चला गया बढ़ता चला गया हर मैंने मैं 10-20,000, 15-20,000 रुपे डालता था और वो चले जाते थे loss करता ही गया करता ही गया मेरे continue दो साल ऐसे ही चले गया मैंने और चॉप जॉइन किये 5 डेज, 10 डेज और एक दो कोर्स लिए 10-10, 5-5, 20-20,000 के पहला 23,000 का लिया था बाद में और एक 10,000 का लिया था 5000 का लिया था उनके भी कोर्स मुझे काम में नहीं है क्योंकि options trading जो होती है वो अलग type की बात है जिसमें कि आप भी अगर options trading कर रहे होंग और अगर फिलाल अभी अभी losses में होंगे तो सच में burn कर दीजे क्या burn करना है क्या नहीं सब कुछ बताऊंगा reality बताऊंगा क्यूंकि जो pain होता है losses का एक बात समझ लिजे आप भी किसी को देखके options trading कर रहे होंगे आप भी किसी को देखके stock market में आये होगे बड़ एक बात स क्यों फेल होते उसकी reality बताऊंगा कि जितने भी account खुले करोड़ account खुले आपको पता है बड़ एक बात आपने notice की कि हर कोई पैसा loss करना हर कोई किसी हर कोई हर कोई व्यक्ति loss करना afford नहीं कर सकता क्यूंकि अलग अलग आपकी financial condition आपकी जो background होगा वो अलग होगा different होगा ह हर कोई उसमें महेने के 50,000, 20,000, 10,000 हर महेने नहीं डाल सकता तो आप बहुत जल्दी कुछ-कुछ लोग हार मान जाते कुछ-कुछ लोग आपका account बन करते तो वो भी इस गिंती में आते तो ये भी बात आपको समझने पड़ेगी अब आप ही खुद को notice कीजे मुझे नही पता आपको घर पे कितना सपोर्ट करते ये बात के लिए मुझे नहीं पता आप सैलरी वाले हो या ऐसी बेरोजगार बैठे हो जो हर मेने पैसे डालता है और चले जाते हर मेने पैसे डालता है और चले जाते इसका जो दूख है इसका जो पेन है वो खुद को ही पता है हमे और जब भी डालता था चार पात दिन में गमा देता कभी-कभी एक-एक दिन में मैंने पचास-पचास हजार उपए भी उड़ा है अकाउंट कितने बार मैंने ब्लो किया है तो options trading इतने आसान नहीं है ये मुझे बात समझ में आई तो मैं और वीडियो देखने लगा जो successful options trader हो उनको वीडियो देखने लगा सब कुछ देख लिया YouTube पे सब कुछ apply करके देख लिया फिर भी दो-चार दिन हपता वर अच्छा कर लेता था दस दिन अच्छा कर लेता था पर एक ही दिन में पूरा capital उड़े जाता था तो ये जो reality वादी बात है ये हर कोई offer नहीं कर सकता इसलिए दिल से बता रहूं जो मैंने experience के वो बता रहूं कि अगर आपको profitable बनना है अगर आपको अगर सच में कुछ इसमें options trading में करना है तो एक बात जान लो कि सिर्व ये game जो वो psychological का है और probabilities का है probabilities याने आपके 10 के 10 trade सही नहीं आएंगे नहीं आएंगे ये बात को accept कर लो जितने भी लोगों के मैंने videos देखी जो भी लोग successful थे सब की videos देखी उनके points निकाले कि ये आदमी क्या बताता है ये आदमी क्या बताता है ये आदमी क्या बताता है तो मुझे common चीजे कुछ नजर आने लगे वो लिखने लगा उस पे मैंने सोचा कि ये क्यू successful हुआ ये क्यू successful हुआ तो यहाँ पे एक बात समझ में आए कि strategy कोई भी हो सब अलग-अलग strategy use करते कोई candle देखता होगा कोई price action देखता होगा कोई indicator देखता होगा कोई news based trading करता होगा कोई OI data देखता होगा सब अलग-अलग बताते सब अलग-अलग कुछ न कुछ देखते तो आप भी जो देख रहे है वो भी सही है ऐसा नहीं की गलत है कुछ भी देखो हर चीज काम करती है हर चीज काम करती है बढ़ यह strategy का game नहीं है अगर strategy का game होता तो सब लोग अमीर बन जाते यह game है mindset का यह game है psychology का यह game है discipline का और यह बात मुझे common नजर आ इस सब लोगों में से जो successful है तो मैंने common point जब निकाले तब मुझे कुछ बाते समझ में आई कि सबसे पहला इक बात इसमें जो mindset और discipline जो आपको खुद को ही लाना पड़ेगा खुद के trading में कोई नहीं बदल सकता कितने भी पैसे डालो कितना भी ऐसा नहीं है कि बड़ी capital वाला ही हावे पैसे कमाएगा 10-20-1000 वाला भी कमा लेगा बट proper अगर आपकी psychology और mindset होगा तो नहीं तो बरबाद हो जाओगे मैंने 3 साल waste कर दी ये बात को समझने में कि कितनी साधी simple बात थी जो मुझे आज समझ में आई ये 3 साल जो waste हुए मैंने चाता कि किसी के waste हो इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और बता रहा हूँ कि आप भी waste मत करो बस अपलाई करो जो मैं आगे के 2 मिड में बताऊंगा बस apply क्या करना है ये बात समझ लो basic सी बाते आपको अगर पता होगी अगर नहीं पता होगी तो जान लो support resistance, price action बेसिकली होता क्या है support resistance, trend line, horizontal line एकादी strategy, कुछ भी पकड़ लो एक setup बना लो कि मैं ये चार्ट पे ये ये देखूंगा और इसको देखके trade करूंगा अगर ये आपके पास होगा तो बस अब सिरिप आपको discipline follow करना है तो discipline क्या follow करना है कि proper setup बनने के सिवा मैं trade नहीं करूंगा trend line को देख लिजे, support resistance को देख लिजे पस कुछ भी indicator देख लिजे जब तक मुझे proper setup नहीं मिलेगा मैं trade नहीं करूंगा ये पहला नियम है ये common लोगों में से जो बाते मैंने सीखिए और जो apply कि उसके बाद जो मुझे results देखने मिले वो मैं आपके साथ share कर रहा हूँ ये जल से जल अगर आप apply नहीं करोगे तो आपके भी years waste हो सकते तो पहला तो समझ में आ गया होगा आपको किसी proper setup का wait कीजे और वो proper setup ही trade कीजे और दिन का loss आपका fix कर दीजी कि 1000 रुपे loss होता है तो मैं बंद कर दूँगा trading बंद कर दूँगा बंद कर दूँगा कुछ भी करके मुझे बंद करना है बस दिन भर उसके नादी नहीं लगना है मिस दिन भर market को नहीं देखना है देखो बट trade नहीं करना है दिन भर गिन के आपका loss fix होना चे दिन का कि इतना ही loss करूँगा या फिर गिन के इतना fix कर लो कि गिन के मैं इतने ही trade करूँगा अगर सही हो जाते है तो सही हो जाते है गलत हो जाते है तो गलत हो जाते है बस accept करना है सबसे hard past part जो है वो trading का वो भी यही है यही बोलता है कि proper setup का wait करो patience रखके उसके बाद proper trade में entry लो और proper trade में exit करो जो आपका profit fulfill हो जाता है और अगर उसका outcome अगर loss होता है profit होता है जो भी कुछ outcome होगा वो trade का जब आपने entry ली उसके बाद जो भी outcome होगा क्योंकि आपको पता है कि 500 रुपए जाने वाले 1000 रुपए आने वाले अगर आये तो तो 500 रुपए अगर loss हो जाता है मान लीजे बन कर दो बस आपको खुद को बोल दो कि मैं तीनी trade करूँगा दिन बर के या चारी trade करूँगा एक बार fix कर लो और बस एक महिना मेरे लिए नहीं तो खुद के लिए एक बार सब कुछ try करके बैढ़ गया होंगे न सब setup try कर लोगे सब लोगों को देख लिया होगा बस ये एक चीज करके देख लेना और मुझे बोल देना result नहीं मिला तो दिल से बता रहा हूँ क्योंकि ये मैंने apply जब करना सीखा और जब मुझे समझ में आए कि यही secret है ट्रेडिंग का जो दिन भर ट्रेडिंग करेगा वो कभी successful नहीं होंगा बस आपको गीन के 2-4 trade करने proper setup मिलने के जो भी indicator आपको बताएंगा बस कुछ भी कुछ भी जो आपको समझ में आता होगा वो आपका है बस वो setup मिलने के बाद मैं ट्रेड लूँगा वो ट्रेड में आपको पता रहेगा कि मुझे 500 रुपे loss होगा या भी profit होगा तो जब loss हो जाएगा बस accept कर लेना profit हो जाएगा accept कर लेना और दो चार ट्रेड हो जाते हैं दिन के बन कर देना loss भी होता है तो बन करना है profit भी होता है तो बन करना है बस इतना करके देखिए मैना दस दिन करके देखिए 100% result मिलेंगे इसके सिवा आसान कुछ भी नहीं है तीन साल बरबात कर दी यही सोचने में कि यह कुछ अलग करते होंगे लोग कुछ अलग करते होंगे बड़ इतना easy पैसा और इतना आसान चीज बस खुद का क्या यहाँ पर कठीन बात क्या है सब को पता है जीम में जाने से body बनती है जीम में जाना पड़ता है बड़ कौन जाता है कौन जा पाता है consistently कौन रोज जा पाता है इतनी आसान चीजे पड़ाई करने के बाद आदमी यह यह बन जाएगा पर कौन कर पाता है कितने लोग कर पाते पड़ाई तो वो ही बोल रहा हूँ इतनी आसान सी बात है बस आपके mindset को और आपको खुद को discipline बना लीजे खुद के psychology को उतना strong कर लीजे कि कुछ भी करके मैं burn कर दूँगा अगर इतना भी कर लेते हैं तो आप profitable trader बन जाओगे आपके साल बरबाद नहीं होगे बस इतना करके देख लेना अगर थोड़ा भी feel हो रहा होगा अभी भी losses में होंगे तो बस आखरी ये एक try कर लेना उस बस तीनी बाते मैंने बताई कि proper setup का weight कीजे कुछ भी जो भी कुछ देखते होंगे strategy का weight कीजे वो strategy को trade कीजे minimum loss होगा पता होगा डरने की बात है नहीं पता होगा आपको कि इतना ही loss होने वाला है और profit भी होता है loss भी होता है उसको accept करके system को close कर दीजे जो भी outcome होगा loss होग होगा वो accept करके बन कर दीजे क्योंकि एक दिन का game नहीं continue 10 दिन 20 अगर यह कोशिश करोगे यह capital बचाने की कोशिश करोगे तो समझ में आ जाएगा कि कितना आसान था और मैं कितना complicated कर रहा था इतने सालों से सब losses आराम से cover हो जाए तो ठीक है वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं करता हो और अगर अभी तक आखरी तक वीडियो देख रहे होगे यानि आप serious हो trading के बारे में आपको सच में कुछ ना कुछ करना है trading में आपको लगता है इसलिए आप आखरी तक वीडियो देख रहे हो तो please like और subscribe जरू कर देना क्योंकि ये बिल्कुल भी free है पर मुझे एक motivation मिलेगा और जो मैं कुछ सीखा हूँ learning जो मैंने किया है अभी तक trading के journey में वो आपके साथ share करते रहूंगा आगे भी ऐसे ही तो like और subscribe जरू कर देना और किसी कोई आपका friend कर रहा होगा losses में होगा त ठीक है तो मिलते नेक्स वीडियो में